प्रदेश के पूर्व अध्यक्स और प्रदेश के सरकार के जल सक्ति मंत्री सी स्वतंदर देव शिंग जी प्रदेश संगठन के सिल्पी संगठन महामंत्री समाने सी धरंपाल जी मंत्री मंडल के मेरे अन्य सहोगी और संगठन के हमारे सभी पदादीकारियों के साथ ही सहोगी दल सी निसाथ पार्टी के सी संजी डॉक्टर संजे निसाथ जी और अपना दल एसके सियासी स्पटेल जी समेथ पार्टी के सभी पदादीकारी और कार्यकरताओं की और से मैं आपका हिर्दे से अविनंदन करता हूँ मित्रों उत्तरप्रदीस में भारती चंता पार्टी के कार्यकरताओं की मेहिनत सरकार और संगठन के बेहतर सम्नुवे आधनिये प्रधानमंत्री जी के स्योग्य और यसोसी नित्रित्व और उनके मार्ग दर्शन में उत्तरप्रदीस नगर निकाई के चुनों में भारती जंता पार्टी ने अब तक की सबसे पड़ी विजय प्राप्त की है सत्रा नगर निकमों में पहली बार भारती जंता पार्टी सभी नगर निकमों में एक साथ पूर्ण पहमत के साथ विजय प्राप्त करने में सफल हुई है इसके साथ ही जो सत्रा नगर निकम हैं इनमें से तीन नगर निकम नए गटित हुए थे जिनमें अयोध्या, मतुरा ब्रिंदावन और सांज्हापुर मतुरा ब्रिंदावन और अयोध्या में बिगत वर्स चुनाव संपन हुए थे और सांज्हापुर में पहली बार चुनाव हुआ है सत्रा के सत्रा नगर निकमों में जिनमें से हर एक नगर निकम पांच लाग से लेकर के पचास लाग मत दाताओं यान आबादी के बीच का होता है और इतने वड़ी आबादी की जनता को प्रदेश के अंदर गुनियादी स्विधायों पलब्द कराने उनके समक्र विकास और उन्हें स्मार्ट सिठी के रूप में विक्सित करने के आधने प्रधान मंत्री जी के विजन को डबलिंजन सरकार ने जिस प्रभावी तरीके से आगे वढ़ाया है आज ये जनादेश सब के सामने है प्रदेश के अंदर दो सो नगर पालिकाएं जिन में से एक सो निन्यानवे में चुनाओ संपन हुए है 2017 में भारतिय जनता पार्टी ने 60 नगर पालिकाओं में बिजय प्राप्त की थी इस वर्ष भारतिय जनता पार्टी का ये आंकड़ा विकात वर्ष से यानि 2017 से दुगने से दिख सीटे भारतिय जनता पार्टी नगर पालिकाओं में भी प्राप्त कर रही है नगर पंचायतें पिछले पांच वर्ष के दोरान प्रदेश में नए नगर पंचायतों का गठन भी हुआ है जो बड़ी गरम पंचायतें थी और बीस अजार की आवादी के जो गराम पंचायतें थी उन्हें नगर पंचायत के रुप में विक्सित करके नगरिये स्विवधाओं से आच्छादित करने का जो अभियान था उसी करम में लगवग 112 से धिक नगर नए नगर निकाय गठित हुए थे कुल मिलाकर के 545 नगर निकायों में यानि नगर पंचायतों में भी चुनाव संपन हुए थे और भारतिये जनता पार्टी इस बार नगर पंचायतों में भी अभूतपूर सफलता प्राप्त की है 2017 से धाई गुना से धिक सीटें भारतिये जनता पार्टी ने इस सुनाव में इसमें भी सफलता प्राप्त की है इसके लाबा नगर निगम में 1420 वार्ड है जिनमें पार्षतों का च्रेन होना था चुनाव होना था भारतिये जनता पार्टी ने इस से पहले 17 में 596 वे विजय प्राप्त की थी और अब तक जो कुल पेड़ाम आये हैं 794 में से 438 भारतिये जनता पार्टी पहले ही जीच चुकी है पार्षतों में भी भारतिये जनता पार्टी एमान करके चलें कि पिछली बार की तुल्ला में दुगने पार्षत भारतिये जनता पार्टी के नगर निगमों में चीत रहे हैं ऐसे 1367 नगर पाली का परिश्ट के पार्षत हैं दिकतवर से 17 में 923 पार्षत भारतिये जनता पार्टी ने जीते थे ऐसे ही नगर पंचायतों में भी 7177 पार्षत चेयन होने थे दिकत चुनाओं में भारतिये जनता पार्टी को 664 फुल पार्षत प्राप्त होए थे अब तक 2457 में से जो पेड़ाम आये हैं उनमें से 937 भारतिये जनता पार्टी पहले ही जीत चुकी है और अभी काभी बड़ी संख्या में पेड़ाम आने जा रहे हैं ये मानके चले लगवक्त 4720 के पेड़ाम आने पाकी हैं इसमें बहुत आयत भारतिये जनता पार्टी के पक्स में ये पेड़ाम जा रहे हैं ये सभी रुजहान इस बात को प्रदर्शित करते हैं कि 4 करोड 32 लाख मत दाताओं ने यानि 6 करोड से धिक आबादी नगर निकाएं में उत्तर प्रदेश के अंदर निवास करती है जिसमें 17 नगर निकम, 200 नगर पालिकाएं, 545 नगर पंचैतें हैं इन सभी को अगर हम जोड़ करके देखेंगे तो यह 762 नगर निकाएं को लाते हैं 762 नगर निकाएं में एक का पहले चुना हो चुका था जहांसी में एक नगर पंचैत और एक नगर पालिका और गौतम बुद नगर में एक नगर पंचैत सरसंबती से भारती जन्ता पार्टी का बोर्ड पहले वहां गठित हो गया यह चीज़ें दिखाती हैं कि डवलिंजन सरकार ने प्रदान मंत्री मोदी जी के मार्ग दरसन में उनके नित्रित्तों में सुसासन, बिकास और सुरक्षा का जो एक बहतर वातामन उत्तर प्रदेश के अंदर बनाया है उसको यह जनादेश प्राप्त हुआ है और सासन की चीज़ों को डवलिंजन सरकार के कारेक्रमों को जमिनी धरातों तक पहुँचाने के लिए हमारे नगरविकास मंत्राल बिभाग ने भारती जनता पार्टी के कारेकरताओं ने जिस तत्परता के साथ कारे किया है चुनाओं में बहतर समन्वे हम सब की बहतर ताकत थी सबसे मुझबूत ताकत थी उसका यह पैणाम हमारे सामने है विगतवर्स जब 2017 में चुनाओं हुए थे उसमें 16 नगर निगमों में चुनाओं हुए थे और 16 नगर निगमों के चुनाओं जो संपन हुए थे उनमें से 14 भारती जनता पार्टी ने जीती थी दो बहुजन समाजवादी पार्टी ने जीती थी पहली बार सत्र की सत्रा नगर निगम भारती जनता पार्टी जीत करके कहत्यासिक जमादेश को प्राप्ट की है इसके साथ ही उत्तर प्रदेश में दो विधानसवा के उप्चुनाव भी संपन हुए है एक 96 जो विधानसवा थी वहा हमारी सहोगी दल अपना दल ऐसके विधायक से राहूल प्रकास के देवंगत होने के काण खाली भी थी इस सीट को भी भारती जनता पार्टी कड़वंदन अपना दल ऐसने यहाँ पर समाजवादी पार्टी को प्रास्त करके सीट जीती है और दूसरी सीट स्वार रामपुर जनपत की है जो समाजवादी पार्टी के सदस्य की अयोगिता के कारण इस सीट खाली भी थी उनके सदस्ता समाप्त होने के कारण इस सीट खाली भी थी इसे भी हमारे सयोगी दल भारतीय जनता पार्टी के सयोगी दल गड़बंदन के सयोगी दल अपना दल S.P. प्रत्यासी ने भारी बहुमत से सीड़ भी जीत करके दोनों उप्चनाओं में भी वहाँ पर जंडा गाड़ने का काम किया है मैं उत्तर प्रदेश की दोनों सभा उप्चनाओं के मद्दाताओं के प्रती 17 नगर निगम, 199 नगर पालिका और 569 जो हमारे नगर पंचायते हैं 544 नगर पंचायते हैं इनके सभी मद्दाताओं के प्रती में हिर्दे से आभार अप्यक्त करता हूँ पूरा चुनाव सांतिपों डंग से संपन्व हुआ है आप आसरे करेंगे चार करोड 32 लाग से दिक मद्दाता इस नगर निगाय चुनाव में भागिदार बने थे 6 करोड से दिक की आवादी नगर निगायों में उत्तर प्रदेश में निवास करती है और सांतिपोंड तरीके से सभी चुनाव संपन्व हैं राज्य निर्वाचन आयोग को भारत निर्वाचन आयोग को निचुनाव को सभुसल संपन्व कराने के लिए हिर्दे से धन्यवा देते वे मैं अपने पूरी मसिंडरी को भी प्रसासन, फुलेस और सभी राजनितिक दौनों को भी जनोंने आचार संगिता के पालन को मान करके पूरे संयम के साथ चुनाव की विवस्ता को लोकतांत्रिक मुल्यों में विश्वास करते वे संपन्व करने में योगदान दिया है और नगर निकाय के चुनाव उत्तरप्रदेश के अंदर संपन्व हो रहे हैं मैं सौसर्पन इन सब को भी हरदय से धन्यबा देता हूँ एक बार फिर से आधने प्रधान मंत्री जे के मार्ग दर्शन में भारती जन्ता पाल्टी के कारिकरताओं के परिश्रम मंत्री मंडल के मेरे सभी सयोग्यों के द्वारा किये गए प्रियास संगठन के द्वारा बनाई गई बिहुरचना का प्रिणाम है कि प्रधेश के मद्दाताओं ने भारती जन्ता पाल्टी को यह जनादेश दिया है मैं इस जनादेश के लिए उत्तर प्रधेश के नगर निकाए में निवास करने वाले सभी मद्दाताओं का दोनों उप्चनाओं के सभी मद्दाताओं के प्रतिवी हिर्दे से आवहार अब्यक्त करता हो और विश्वास दिलाता हो कि उत्तर प्रधेश सरकार विकास, सुरक्सा और सुसासन के लिए जो उनकी वंसा है उसके अनुरूप प्रधेनाम देने के लिए पूरी तत्परता के साथ करे दरीए